हमारे यहाँ की जलवायु गेंदे की फूल की खेती के लिए काफी उपयुक्त है। इसकी मांग पूजन, सजावट, इत्र बनाने के लिए खूब होती है। इसलिए जानकार कहते हैं, कृषि विशेषज्ञ कहते हैं कि गेंदा की खेती पारंपरिक तरीके के बजाय आधुनिक तरीके से अगर करें तो आपको मुनाफा कई गुना ज्यादा हो सकता है।
हमारे किसान भाई और
जुताई तीन से चार बार करें और मिट्टी एकदम भुरभुरा कर दे, कहीं पर एक भी खरपतवार नहीं रहना चाहिए, कोई अनवांटेड उसमें कोई मटेरियल नहीं रहना चाहिए। अगर कोई ढेला वगैरह है तो उसको बड़ा तो उसको तोड़ दीजिए, या नहीं टूट सकता उसको हटा दीजिए। इस तरह से आप भुरभुरा मिट्टी तैयार कीजिए और उसमें आप लगाने की विधि है कि फ्रेंच मेरी फ्रेंच मेरी गोल्ड को 30 गुन तीस सेंटीमीटर गुने 30 सेंटीमीटर की दूरी पर लगाना होगा। यही अफ्रीकन टॉल रहेगा तो डेढ़ फीट गुना डेढ़ फीट की दूरी पर लगाना होगा। और अन्य जो लोकल फूल होते हैं जिनको पूजा पाठ वगैरह में यूज होता है, उनके लिए भी आप डेढ़ गुना डेढ़ फीट पर उनको भी आप लगा सकते हैं।
बिल्कुल। और खाद वगैरह कौन सा डालें हम?
खाद के लिए आप इसमें ऐसे तो पचहत्तर पचास पचास किलो एन पी के के रूप में रासायनिक खाद और साथ ही साथ 25 टन प्रति हेक्टेयर सड़े गोबर की खाद प्रयोग करना है। साथ ही साथ क्वालिटी मेंटेन करने के लिए आपको इसमें बोन मिल यानी कि हड्डी का चूरा का आप प्रयोग करें तो फूल की आभा जो है सो किसी भी फूल की आभा बोन मिल डालने से उसकी आभा बढ़ती है, इसलिए बोन मिल का आपको प्रयोग करना होगा। बोन मिल आपको आ, जब आप खेत की अंतिम जुताई करते हैं उसी समय देना है, बाद में आप नहीं दे सकते, बाद में देने से कोई फ़ायदा नहीं होता है इस फसल के लिए, इसलिए बोन मिल उसी समय आप जो है सो दे दीजिए।
खेती में दो से तीन महीनों के बाद गेंद के फूल आने शुरू हो जाते हैं, लेकिन फूलों को तोड़ने से पहले खेत की हल्की सिंचाई जरूर कर ले, जिससे फूलों का तापमान बना रहे। जब फूल अच्छे से खिल जाए तभी फूलों को तोड़ना चाहिए। वैसे तोड़ने का सही समय सुबह या शाम का होता है।
सिंचाई के लिए बरसात के दिनों में गेंदा फूल में सिंचाई बहुत कम। देखिए गेंदा फूल का क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों अगर खेत में पानी लग गया दो घंटा तो आपका ख़त्म हो जाएगा। इसलिए बरसात के दिनों में आप देखिए जब पानी नहीं बरस रहा है दस दिन तभी आप पानी के लिए प्रयास कीजिए, अन्यथा पानी गेंदा फूल को ऐसे भी कम चाहिए और स्टेगनेंट वाटर तो कभी भी नहीं चाहिए, किसी भी हालत में नहीं चाहिए।
यानी कि जल का जमाव नहीं होना चाहिए।
जल एकदम नहीं होना चाहिए, नहीं तो मकई और गेंदा फूल दो चीज़ खत्म हो जाता है। हाँ, सलाह देंगे कि इसमें कुछ रोग और कीट भी लगते हैं, उनके लिए आप कई रोग और कई कीट आते हैं, उनका नाम लेने की जरूरत नहीं है, बस दवा दो तीन दवा का नाम आप याद रखिए। कीट के लिए आप इमिडाक्लोप्रिड एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से कीट के लिए दे दीजिए। और दवाओं में आप डाइथेन एम पैंतालीस नाम की दवा को अढ़ाई ग्राम प्रति लीटर घोल करके दो बार से तीन बार जब फूल फुलाने के ठीक पहले से लेके दस दस दिन अंतराल पर तीन बार आप दे दीजिए। आपका काम कोई भी इसमें रोग और कीट गेंदा में नहीं लगेगा।